ये देखिए गाइस, आज हम रखी हुई रोटियों से या ताज़ी रोटियों से, यानी हम रोटियों से बनाएंगे यम्मी टेस्टी सा नाश्ता। तो मैगी, इसमें मैगी भी यूज़ करेंगे। तो देखिए मैगी तो बच्चों की फेवरेट होती है, तो इस हिसाब से देखिए बहुत टेस्टी नाश्ता होने वाला है, जो कि हम लंच में भी रख सकते हैं, बहुत यम्मी। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस देखिए एक ग्लास हमने ले लिया है पानी, यानी दो कप पानी है, और इस पानी को हम रखेंगे बॉयल करने। तो इसमें अपना जो टेस्ट मेकर होता है मैगी का, तो वो हम डाल देंगे इसमें दोनों पाउचेज। ये फाइव फाइव रुपए वाले दो पैकेट हमने ले लिए हैं। तो ये देखिए पानी में बॉयल आ चुका है और हम अपनी मैगी ऐड कर रहे हैं। ये यप्पी वाली मैगी है हमारी। आपके पास जो भी नूडल्स रखे हों आप वो ऐड कर सकते हैं। तो इसको हम पकने देंगे। देखिए जब तक ये पकता है तब तक चलिए दूसरा काम कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमने ले लिया है आटा। आप इसकी जगह पर मैदा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए दो से तीन स्पून के करीब हम आटा ले लेंगे। तो इसकी हमें तैयार करनी है स्लरी, एक यानी एक गाढ़ा सा पेस्ट, जो कि हम थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से पेस्ट बनकर तैयार है। ना बहुत ज़्यादा थिक है, ना बहुत ज़्यादा रनिंग कंसिस्टेंसी का है। तो ये देख लीजिए, उसको रखते हैं अलग। आप चलिए दूसरा काम कर लेते हैं फटाफट। ये हम काटेंगे अपनी रोटियों को चार टुकड़ों में, यानी एक रोटी को हम चार पीसेस में कट करेंगे। तो देखिए पहले हमने हाफ पीस कर ली है और इसको तोड़ देंगे। उसके बाद में भी इसका भी हम हाफ पीस करेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, बच्चे तो आपके फ़ैन होने वाले हैं अगर ये रेसिपी आप बना करके खिला देते हैं। तो ये देखिए दो पीसेस इसमें कर लेंगे। आपके पास पिज़्ज़ा कटर हो तो आप उससे कट कर सकते हैं, वरना नाइफ तो है ही है सबके घर में। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम एक रोटी के चार पीस करेंगे, तो टोटल हुए आठ पीस। तो ये देखिए कट करके तैयार कर दिए हैं। तो देखिए गाइस हमारी मैगी भी बन गई है। तो उसको ठंडा करेंगे। और रोटियां अगर ताज़ी हैं तो वो फूली फूली होती हैं ना, तो उनके दो परत अलग होते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो इनको हमें चिपकाना है आपस में। तो ये जो हमने स्लरी बना कर रखी है, ये एक तरह से हमारा ग्लू का काम करेगा। तो ये इस तरह से लगा करके हम इसे बंद कर देंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम सारी की सारी बंद करके बना करके रख लेंगे। तो ये देखिए सारी रोटियां हमारी फूली थी। अगर आप रखी हुई रोटियां लेते हैं तो उनमें भी यही होता है कि अगर आपकी फूली रोटियां होंगी तो उसमें ऐसे पर अलग हो जाएगी, तो आप ऐसे ही चिपका लेंगे। तो इस तरह से देखिए अब हम बनाएंगे इसकी कोन। तो आप देख सकते हैं इस तरह से तो अब देखिए करना क्या है, हम इसके एक पार्ट में थोड़ा सा बनाई हुई वही स्लरी उसको लगाएंगे, उसकी सहायता से हम इसको चिपका देंगे, जिससे कि ये हमारा अच्छे से चिपक जाए, ठीक है। क्योंकि हमें इस कोन में भरनी है मैगी, ठीक है। आप मैगी की जगह पर आलू की स्टफिंग भी भर सकते हैं या वेजिटेबल का आप बनाना चाहते हैं तो आप वेजिटेबल भी भर सकते हैं। इसकी भी हम रेसिपी जल्दी लाने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से हम बना लेंगे, ठीक है। और अच्छे से चिपका देंगे इसको, अच्छे से चिपक जाएगा बहुत आसानी से। तो इसको हम ऐसे रख देंगे। तो इसी तरह से सारी की सारी हम बना करके रख लेंगे। और इस तरह से जब तक हमारी मैगी ठंडी हो रही है तब तक हम बना कर रख देंगे, तो ये ठंडा चिपक जाएगा आपस में, जैसे ग्लू का काम करेगा। तो इसे अच्छे से चिपका करके हम रख देंगे। तो ये देखिए गाइस, इसी तरह से सारे बना लेने हैं। चलिए और देखते हैं आगे हमें क्या करना है। तो ये देखिए उस तरह से सारे बना करके कोन हमने रख लिए हैं। तो अपनी मैगी भी ठंडी हो चुकी है। तो ये लेंगे मैगी और इस तरह से स्पून की सहायता से, या फिर अगर स्पून नहीं, स्पून से हो पाता है ना, तो इस तरह से उंगली लगा करके भर सकते हैं हाथ से। तो क्यों? क्योंकि इसको हमें इतना भरना है कि ये टूटे भी नहीं और इसके कोन के अंदर तक मैगी जाए, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से हमने सारे भर लेने हैं। गाइस एक बात और, हमने मैगी में नमक नहीं ऐड किया था। अगर आप नमक थोड़ा सा ज़्यादा या खाते हो तो आप मैगी में नमक ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए सारी के सारे कोन हमारे बनकर तैयार हैं, एट कोन। तो इन कोनों को अब हमें क्या करना है, ये लेनी है अपनी स्लरी और इसका मुंह बंद करना है, कोन का मुंह बंद करना है। ये देखिए इस तरह से डिप करते हुए इसे हम बंद कर देंगे, जिससे कि इसके अंदर ऑयल भी नहीं जाएगा और हमारी मैगी भी बाहर नहीं आएगी, ठीक है। तो इस तरह से हम फ्राई करेंगे। तो इस तरह से देखिए इसी तरह से सारे के सारे डालेंगे, जितने हम एक बार में जितने हमारे पैन में आ जाएंगे बस उतने ही हमको ऐड करने हैं। तो ये देखिए इस तरह से देखिए सारे हमने डाल दिए हैं। अब इसमें करना क्या है कि इसको हमें धीमी फ्लेम पर कुक करना है क्रिस्पी होने तक, क्योंकि बच्चे क्रिस्पी ज़्यादा अच्छे से खाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमारे क्रिस्पी हो चुके हैं। इसको हमने धीमी धीमी फ्लेम पर कुक कर लिया है अच्छे से। तो इसको हर तरफ से अच्छे से कुक करेंगे। हमने फ्लेम कर दी बंद क्योंकि हमारा हो चुका है। और ये देखिए निकाल दिया है हमने। चलिए सर्व करते हैं। ये देखिए हमने अपना रख दिया है। आप इसे जैम के साथ, चाय के साथ या बच्चों को टिफ़िन में आराम से रख दीजिए। सारा का सारा नाश्ता बच्चे स्कूल से खा करके आएंगे। तो देखिए क्रिस्पी ये कितना है, तो ये देख सकते हैं इतना अच्छे से क्रिस्पी है और अंदर तक मैगी भरी हुई थी। तो ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है यम्मी टेस्टी नाश्ता। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।